नमस्ते दोस्तों और वेलकम टो माई यूटूब चैनल फिटनेस इंडिया में एक बार फिर आपका श्वागत है और आज का जो वीडियोँ हम लोग कवर करेंगे वीडियो है ful body work out जैसे हम लोग को muscles recover करने के लिए weekly एक rest लेना चाहिए उसी तरह हम लोग को जिस दिन रेना है उसके एक दिन पहले फुल बोड़ी वाक आउट करना चाहिए जो कि हमारे मसल्स गेन के लिए बहुत ही फाइदे मंद होता है तो चलिए सुरू करते हैं वीडियो तो वाई सबसे पहले हम लोग अपर बोड़ी को ट्रेंड करेंगे बेंच प्रेस करेंगे इसमें वह बहुत हैवी वेट लिफ्ट नहीं करना है अगर आप बिगिनर से नहीं है तो मैं कैप सिटी के साब से बेट लीजिए ग्रीप को पूरा पकड़ लेना इससे स्लोली डाउन करके स्लोली अप करना है कि देखे स्लोली डाउन फूल बैलेंस के साथ स्लोली डाउन करना है आपको कि अधिए कि अधिए कि अधिए यह फ्याइब बारा से पंदरा रेप्स के बारा से पंदरा रेप्स के दो सेट बीज को लगाई यह ज़िए ज़िए शेकंड सेट है फुल मुरेंज आप मुस्टन में था श् 머 लोली यह यह ज़िए बाड करना है खर एं गवाँ यह ज़ी फुल ऊंस 5000 वा segu honoring कि अप्सट्राइब कर रहा है तो आपको बेंच चाहिए इस तरीके से आपको डंबल्स को पकड़ लेना है और श्लोली है डाउन जाते समय डंबल्स क्वाइस रखना है कि अब करते समय अशे रखना है है कि ऐसIES करने का इससे आपका जो लौवर्ट ट्रें में अगयाता है है और जो कुछ आजने जो है लड़कियों के बूफ की जरद दिखता है कि उधार से फैट निकालने बहुत कारगर होता है आपका लोवर चेस्ट का काटिंग के लिए भी बहुत त्यानदार है यह कि जाओ का जाओ करेंगे बैक को अपने ट्रेन करेंगे बैक मसल्स को ओके शो इस तरीके से आपको खीच रहा है कि दस सेकेंड होल करके स्लोली रिलीज करना है फूल बैलेंस में बोडी फिक्स रखना है बोडी मूव नहीं करना है है त्री फूल बैलेंस के साथ कि अगर्ग अगर्ग और अगर्ग है जाओ इसको आपको 10-12 राफ के दो सिट लगाईए इसको ओके तो इसको करने के समय आपको बहुत ही सावधानी बरतने का जरूरत है जब भी आप करें दोनों पेरे को बीच में थोड़ा गैप करके अपने सोल्डर के अकोडिंग बार को पकड़ें और सीधा लिफ्टिंग आप पर बेक इसे होना चाहिए एंगो छोली आ इस तरीके से था त्री फूर फाइफ शीट सेवन एट गाई अब गाई श्टाव एट इस टार गाई का अब टरी यह फूर फाइंज सो गाइस बारह से पंदर अप्स के दो सिट इसका भी लगाएं थर्ड सिट हम लो का लास्ट और आ करी है बाए बैक एक्सरसाइस का वह दंबर सुद ले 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 ना इस है देखें शीधा आप करके इस तरह से डाउन करना है अब देखें से अब देखें सो फोल बैलेंस के जार वाइब अप्ससरा इस जीधा अब टिंब यह ने वह दो है कि आइज दो है ट्री आइज बारह से पंदर रैप्स के दोनों हैंड से दोनों हैंड से 12-15 रसक लगाने हैं दो सेट वाला सो गईस बैक चेस्ट और बैक काम आरक से सजो गया अभी हम लोग अपने सोल्डर को ट्रेंड करेंगे डंबल्स के साथ आपको अपने कैपसिटी के इस आपसे डंबल्स ले लेना है शीज़ भाठके इस तरह से यह श्लोली डाउन फूल रेंज आप मुर्शन में डाउन करना है वन टू ट्री फोर फाइव शिक्स सेवें एट याफ ट्री ट्री याफ डर्स, विच्छोल्डर का वर्काउट करने है अब डंबल्स के साथ, सेकंड हो ना याफ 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 कि इसको भी आपको तस्ते बारा रास के दो सेट लगा है ओके तो गाइज चेस्ट बैक एंट शोल्डर्स का वर्काउट फिनिस हो चुगा है अब हम दो करेंगे बाइसेब का वर्काइट बाइसेब विट बार वेल कि आपको पोड़ी सीधा रखना है स्लोली अपकरना इस तरी के से यहां तक लाना है स्लोली डाउन देख रहे हैं इस तरी से टू तरी ग्रिप को पूरा मजबूत पकड़ना आपको फूर वाइव इस तो अव्य्योज है स्वीक्ति हैसे आपको फूर्ण वास्ट 3 वाओ फूर्ण प्रदाव रस्केड में ढूसे ड़्या अपक्ड़कर प्रद में जुद्ध bicep workout with dumbbells hand strict, body strict, hand fix okay then go slowly up okay इसतर इस 3 4 4 5 6 7 8 9 10 10 11 12 12 15 12 12 12 12 12 12 12 12 12 एक्सराइज में आपको हैंड फिक्स रखना है बोडी फिक्स रखना है फुल रेंज आफ मोशन में अप एंड डाउन करना है जिस चीज को हम लोग ट्रेंड कर रहे हैं कॉंस्टेट फोकस उसी जगह पर होना चाहिए है ट्राइशेप्स ओके सिक्स स्लोली आप दोली तेन वन ट्री फोर वाइव शिक्स ट्राइब एक्ट करना है और वी रोप के साथ होगे यहां पर भी आपको हैंड फिक्स रखना है बोडी फिक्स रखना है स्लोली यह फूल डाउन करना है कुछ सेकेंड टाख होल्ड करके फिर रिलेस करके करना है फिर ओल्ड करना है तो पाइब है जिस टेन दस्टे बारा रप्स के दो सेट लगाएं इसका भी यह हम लोगा ड्रैसेफ का एक्सरसाइज था और लाश्ट वन जो ट्रैसेफ का एक्सरसाइज है वह मैं आपको करके दिखाता हूं हाई इसमें आपका ट्रैसेफ सोल्डर्स चेस्ट फुल बोड़ी वरक आउट एक्सरसाइज है मैं आपको दिखाता हूं इसमें आपका ट्रैसेप बी ट्रेन होगा सोल्डर बी ट्रेन होगा चस्ट बी ट्रेन होगा वह तरीके से हो जाना है slowly down on a full go up yeah three four five six six seven eight oh come on yes मेरे से दस्ती हुआ अब दस्ती बारे रेप्स के दो या तीन सेट लगा सकते हैं तो अभी जो अभी जो हम लोग वरक आट करेंगे लास्ट है कि इसकोर्ट वरक आट लेग का वरक आट हम लोग करेंगे मेरे पास बेल्ट नहीं है इसलिए मैं लाइट वेट से कर रहा हूं कि ओगे कि दोनों पैरों को बीच में शोल्डर का कडिंग गर्प करके श्लूव लिए इस है है तो शूइब करें ऑफ दो त्री आफ वाइन तो है कि आप त्री आप आप पसंद आया आप डरी पसंद रहें तो चनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें कमेंट कर अपने दोस्तों का साथ शेयर कर रहें जैंट झाल झाल